इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
Vitaloc Softgel Capsule में विशेष रूप से चयनित पोषक तत्वों का एक उन्नत संयोजन होता है जो आंखों को क्षति से बचाने में मदद करता है और आंखों के स्वास्थ्य को बढ़ावा देता है। ये कॉर्निया को स्वस्थ बनाए रखने में मदद करता है और आंखों की कोशिकाओं को ऑक्सीडेटिव तनाव और मुक्त कणों से होने वाले नुकसान से बचाता है। यह आंखों को विटामिन से पोषण देता है जो आंखों के स्वास्थ्य के लिए महत्वपूर्ण है। यह आपकी आंखों को सूरज की रोशनी में पराबैंगनी किरणों जैसी हानिकारक उच्च ऊर्जा प्रकाश तरंगों से बचाने में मदद कर सकता है। यह आंखों को समय के साथ ऑक्सीकरण से बनने वाले खतरनाक मुक्त कणों से भी बचाता है। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, विटामिन ई और विटामिन सी में शक्तिशाली एंटीऑक्सीडेंट होते हैं जो आपकी कोशिकाओं की रक्षा करने में मदद करते हैं और सेलुलर क्षति के कारण होने वाली आंखों की स्थिति से निपटते हैं। दो, ज़ेक्सैंथिन एक नेत्र विटामिन है जो आंखों को समय के साथ ऑक्सीकरण से बनने वाले खतरनाक मुक्त कणों से बचाता है। तीन, ल्यूटिन मानव आंख यानी कि मैक्यूला और रेटिना में पाए जाने वाले दो प्रमुख कैरोटीनॉइड में से एक है। ऐसा माना जाता है कि यह एक प्रकाश फिल्टर के रूप में कार्य करता है जो आंखों के ऊतकों को सूरज की रोशनी से होने वाले नुकसान से बचाता है। चार, जिंक में एंटीऑक्सीडेंट और एंटी इन्फ्लेमेटरी दोनों गुण होते हैं जो उम्र से संबंधित मैक्युलर डिजनरेशन यानी कि एएमडी और मोतियाबिंद की प्रगति को धीमा करने में मदद करते हैं, खासकर जब विटामिन सी और ई जैसे अन्य एंटीऑक्सीडेंट के साथ मिलाया जाता है। पाँच, तांबा अन्य विशिष्ट विटामिन और खनिजों के साथ मिलकर उम्र से संबंधित धब्बेदार अध पतन की प्रगति को कम कर सकता है।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।